अगर आपने चानल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें और हाँ बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचें मेरा नाम आस्था जारिया है और यहाँ पर हम क्विक रिवीजन करने वाले हैं जितने भी ट्राइबल मुव्मेंट्स या ट्राइबल रिवोल्ट हम कहा सकते हैं आदिवासियों के द्वारा जो आंदोलन किये गए जो रिबेलियन हुए पूरे इंडिया में ब्रिटिशर्स क के टाइम पर वह सब हम रिवाइस करने वाले हैं तो यहां पर हम देखेंगे कि यह रिवोल्ट जो हैं कब हुए कहां हुए और क्यों हुए तो यह सारी चीज़ें करने वाले हैं तो चलिएं शुरूरात करते हैं सबसे पहला है पहाडियाज रिवेलियन ये हुआ था 1778 में 1778 में यह हुआ कहा था राज महल हिल्स में राज महल हिल्स की लोकेशन हम आगे देखेंगे मैप में ताकि आपको अच्छे से याद रह सके फिर आगे बात कर रहे हैं यह हुआ गया है क्यूं था क्योंकि ब्रिटिशर्स ने जबर्दस्ति उनके जमीनों पर कब्जा कर बेंगॉल के यह कब हुआ था 1776 में 1776 में 1776 में क्यों हुआ था क्योंकि बहुत जादा हाई टैक्सिस बढ़ा दिये गए थे ब्रिटिशर्स की द्वारा और उस समय पर फेमाइन भी आया था बेंगॉल में तो इसकी वज़े से यह अप्राइसिंग देखने को मिली थी कोल अप्राइसिंग यह हुआ था कोल्स ओफ छोटा नागपुर के द्वारा छोटा नागपुर लोकेशन अब आँके देखेंगे फिर इसके जो लीडर है वो कौन थे बुधो भगत कब हुआ था 1831 में अब यहां पर यह ब्रिटिशर्स जो थे उनके जो लैंड से उनको कर रहे थे आउटसाइडर्स को इस वज़े से कोल अप्राइसिंग देखने को मिली थी और यह जो रिवोल्ट है इसीली सप्रेस कर दिया गया था तो यहां पर राजमहल हिल की लोकेशन आप देख सकते हैं जार्खन में लोकेटिट है नौर्थ ऑफ छार्खन और यहां पर चोटा नागपुर प्लेटियों नागपुर से कहीं भी रिलेटिट नहीं है यह इस एरिया में चार्खन के एरिया में बिलॉंग करता है तो आगे देखते हैं अब यह हो जो ट्राइबल्स है वो उनके जो लीडर थे राजा पहरात उनके अंडर में यह रिवोल्ट हुआ था 1827 में 1827 में यह रिवोल्ट हमें देखने को मिला ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट यह कौनसे एरिया पे था यह भी छोटा नागपुर एरिया जो कि अभी हमने देखा वहां पे था तो यहां पर आगे बात की जा रहे हो ट्राइबल्स और मुंडास के द्वारा 1831 में भी एक रिवोल्ट किया गया यह किस वज़े से था जो नई फार्मिंग रिवेन्यू पॉलिसी थी नए टैक्स लगाए गे थे फार्मिंग में तो उसके अगेंस्ट यह हमें देखने को म मिला था फिर मुंडास की लीडर थे जिसके बिर्सा मुंडा काफी इंपॉर्टेंट है यह यह रिवोल्ट देखने को मिला 1899 से 1900 तक में तो यहां पर यह कहां था साउथ ऑफ राची राची कहां जारखंड तो वहां पर बिर्सा जो हैं वो कैप्चर कर लिए गया थे और अगे भी एक यह उल्गुलन अपराइजिंग देखने को मिला था जो इसका सपोर्ट किया था बिर्सा मुंडा ने 1860 से लेकर 1920 तक इसमें जो फ्यूडल, समिदारी टेन्योर और एक्स्प्लोइटेशन ऑफ मनी लेंडर्स जो मनी लेंडर्स थे, फोरेस्ट के कॉंट्राक् संथाल रिबेलियन, यह भी काफ़े इंपोर्टेंट है, यहां पर जो संथाल्स हैं, संथाल्स ट्राइज हैं, उनके जो लीडर्स थे, सीडो और कान्हों, कब हुआ था यह 1855 से 56 में, कहां बिहार में, जिसमें की जमीनदार्स और मनी लेंडर्स के अगेंस्ट इन्होंने था, तो पहले तो यह जमीनदार्स और मनी लेंडर के लिए ही था, पर बाद में अंटे ब्रिटिश यह मूव्मेंट हो गया था, इसीली सप्रेस कर दिया गया था, कोंट अप्राइजिंग, किसके द्वारा चक्रा बिसनोई, कि द्वारा यह लीड किया गया था, इनके ली 1914 में भी यह देखने को मिला था, जो कि तमिल नाडू से लेकर बेंगॉल तक में यह पूरा फैला हुआ था, और उडीसा में यह 1914 में भी देखने को मिला था, जो ट्राइबल कस्टम्स हैं, उनमें इंटरफेरेंस हो रहे थी, और उसकी वज़े से जो ट्राइबल्स थे, का मोल्ठ में देखने को मिला था, इतने लार्ज स्केल पर, फिर है आगे नाए काड़ा मूवमेंट, अब यह नाए काड़ा मूवमेंट हुआ 1860 में, कहां पर मध्यप्रदेश और गुजरात में, यह भी प्रिटिशर्स के अगेंस्ट हुआ और कास्ट हिंदूस के अगेंस् उसके खिलाफ यह हुआ था, रिवोल्ट, कोंडा डोरा कैम्पेन, किसके द्वारा, कोंडा डोरास के द्वारा, जिनके लीडर थे, कोरा मलाया, 1900 में यह देखने को मिला, डाबर रीजन में, जो की है, विशाक अपतनम में, ओके, भील रिवोल्ट, 1817 से लेकर 19 तक में, फि कर देखेंगे, तो आपका रिवीजन हो जाएगा, तो यह कंपनी रूल के अगेंस्ट, यह रिवोल्ट हुआ था, 1817 से 19 तक, और फिर तू फॉर्म, इसमें भील राज इन्होंने फॉर्म किया था, फॉर्म करने के लिए यह रिवोल्ट किया था, अगला है कोया में है राजा अनन्त तयार, 1886 में, कहां हुआ था, कुदावरी रीजिन में, आंधर प्रिदेश में, पुलिस के जो ऑपरेशन था, मनी लेंडर का जो इनके उपर दबाव था, एक्स्प्लोइटेशन था, उसके अगेंस्ट इन्होंने रिवोल्ट किया था, बस्तर में का जो रिवोल्ट है, बस्तर कहां पर है, जगदलपुर छत्यसगर्ण में, 1910 में ये हुआ था, इसमें जो न्यू फ्यूडल, न्यू फ्यूडल्स थे उसके अगेंस्ट और फॉरेस्ट के उपर जितने भी टैक्सेस लगाए गए थे, उसके अगेंस्ट ये रिवोल्ट movement ये किया गया था मुंडास के द्वारा, ओराउन ट्राइपज के द्वारा, जिसके लीडर थे, जात्रा भगत, बलराम भगत, तो ये इसके अगेंस्ट था, आउट्साइडर्स का जो इंटरफेरिन्स था, उनके रिज़न में, उनके अगेंस्ट ये रिवोल्ट देखने क को मिला था और यहां पर एक तरीकी से सांस्क्रिटाइजेशन मूवमेंट की शिरुवात भी कही जा रहे थी तो यह सांस्क्रिटाइजेशन जो टर्म है अगर आपको इसके बारे में जानना है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं I can make video on that तो आगे देखते हैं रामपा रिवोल्ट यह लेडवा लीडर थे इसके अल्यूरी सित्तारामा राजू जो कि कोयास के कोयास ट्राइब के से बिलॉंग करते थे तो यह जो रामपा रीजन है वो है आंधर प्रिदेश में यह भी ब्रिटिश इंटरफेरेंस जो उनकी रीजन में 1920 में 20 ओनवर्ड और पिहार के उडिसा के और वेस पेंगॉल के कई पार्ट में यह देखने को मिला था आदिवासी महासभा यहां पर फॉर्म की गई थी 1937 में जिसको रिप्लेस कर दिया गया था रीजनल चारकन पार्टी 1929 में ओके फॉरेस्ट सत्यागर यह किसके द्वारा चेंचू ट्राइबल्स के द्वारा गुडूर डिस्ट्रिक्ट में आंधरप्रिदेश में 1920 में यह हुआ था कारवास पालमाउ 1930 बिहार में जिसमें की ब्रिटिश कंट्रोल जो है फॉरेस्ट के उपर बढ़ता जा रहा था उसके खिलाब फॉरेस्ट सत्यागर किया गया था गौंड अपराइसे 1940 में जिसमें की जितने भी बिलीवर्स हैं गौंड धर्म के उनको साथ में लेकर आया गया था तो ये थे सारे जितने भी रिवोल्स थे ट्राइबल के अब तक हुए थे आपके क्विक रिवीजन के लिए तो इस लेक्चर में बस इतना ही अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाले लेक्चर की सभी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे लेक्चर लाइक करना ना भूले और अगर पसंद आया है तो शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ ग्यान बाटने से ही तो बढ़ता है